आपने सडकों पर कई ऐसे ट्रक देखे होंगे जोसे खुबसूरत बनाने के लिए सजावट के साथ ही ट्रक की बॉड़ी पर कई तरह की पेंटिंग्स भी की गए होती फिर भी परिवहन विभाग इन ट्रकों का रेजिस्ट्रेशन करता है लेकिन एक कार पर जब खुबसूरत बनाने के लिए पेंटिंग की गई तो उसका रेजिस्ट्रेशन करने से ही चंडिगर प्रशासन ने इनकार कर दिया जिसके बाद मामला हाई कोर्ट तक पहुँच गया दरसल साल 2009 में चंडिगर के रंजीत मनहोत्रा ने दिल्ली में तैनात यूरोपिय संग के काउंसलर से एक एमबैसडर खरी दी जिस पर मेकसिकन आर्टेस्ट सैनकोई ने आर्ट वर्क किया हुआ था इस आर्ट की वजह से ही रंजीत नाम के शक्स ने एमबैसडर खरी दी और दिल्ली में ही पंजिकृत अधिकारियों से एनोसी लेने के साथ ही सभी आपचारिकताओं को पूरा किया और जब कार लेकर चंडिगर पहुचे तो यहाँ परिवहन विभाग ने रिजिस्ट्रेशन करने से ही इनकार कर दिया उन्होंने कहा कि कार कासली रंग सफेथ था जिस पर अब पेंट कर दिया गया और ये कार के वास्तविक स्वरूप में परिवर्तन की श्रेणी में आता विभाग के इस फैसले के बाद कार मालेक रंजीत मनहोत्रा ने पंजाब एंट हर्याना हाइकोर्ट में याचिका दाखिल की मामला हाइकोर्ट पहुचा तो चंडिगर यूटी प्रशासन के सीनियर स्टैंडिंग काउंसिल पंकत जैन ने कहा कि अभी तक रेजिस्ट्रेशन के आवेदन पर अंतिम फैसला नहीं लिया गया ऐसे में ये याचिका प्रीमच्योर है हाइकोर्ट का एहम फैसला दोनों पक्षों की दलील सुनने के बाद पंजाब एंट हर्याना हाइकोर्ट ने कहा मोटर वीकल अक्ट के अनुसार कार के असल रंग में परिवर्तन करना उसके मूल रूप से छेड़चाड करनी की श्रेणी में आता है अकसर ट्रकों पर कई तरह के स्लोगन और डिजाइन जैसे हम दो हमारे दो ओके टाटा हॉन प्लीज बने होते कारों के पीछे कई तरह के डिजाइन बने होते इनको वाहन के मूल स्वरूप में छेड़चाड की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता हाइकोर्ट ने कहा कि जैसे कैन्वस पर रंगों के जरीए कई तरह की पेंटिंग बनाई जाती जिससे कैन्वस का मूल स्वरूप रभावित नहीं होता है वैसे ही इस समय कार का मूल रंग सफेध है जिस पर पेंट किया गया ऐसे में इसे वाहन के मूल स्वरूप से छेड़चाड की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता इतना कहने के बाद हाई कोर्ट ने कार मालिक की याचिका स्विकार की और चंडिगर प्रशासन को आदेश दिया कि वो दो हफते के अंदर वाहन का रेजिस्ट्रेशन करें